हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपका Atul Sir और आप वाचिंग कर रहे हैं Duplex इंग्लिश क्लासेस। तो चलिएगा, आज का चैप्टर है ट्रांसफॉर्मेशन यानी कि रूप परिवर्तन। बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है और कंसंट्रेशन बना के रखें। और देखिएगा पहला यानी कि रिमूव टू। तो देखिएगा ट्रांसफॉर्मेशन होता क्या है, रूप परिवर्तन, इनको हिंदी में कहा जाता है रूप परिवर्तन। और रूप परिवर्तन क्या हो रहा है, बुंदेलखंडी में बोले तो ब्यूटी पार्लर, अर्थात ब्यूटी पार्लर क्या होता है भाई, ट्रांसफॉर्मेशन ही तो है ब्यूटी पार्लर, यानी कि रूप बदल जाएगा, गुण नहीं बदलेंगे। अर्थात तुम मेकअप तो कर लोगे तो रूप बदल लोगे, लेकिन गुण जो आपके हैं वो नहीं बदलेंगे। यही आपका ट्रांसफॉर्मेशन है और आपको समझ में आया होगा। और जो स्टूडेंट पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि अब आपको बहुत ही इजी तरीका से आपको अपनी भाषा में समझ में आने वाला है ट्रांसफॉर्मेशन। ठीक है, तो देखिएगा पहला रूल है कि रिमूव टू हटाने का, यानी कि रिमूव मीन्स होता है हटाना। तो क्या से हम इसको सॉल्व करेंगे कि जब टी डबल ओ टू, तो टू हो तो इसकी जगह लिख देंगे सो या वेरी। अच्छे समझना, कंसंट्रेशन बना के रखना बेटा, कोई काम हो तो बाद में कर लेना, इसको समझ लो। ठीक है, और जो दूसरा टू मिलेगा इसकी जगह आपको लिखना है कर्ता, इसके बाद आपको लिखना है कैन नॉट। हाँ, अगर पास्ट में है, वाज वर है तो यहाँ कुड नॉट हो जाएगा। ठीक है, और जो बचेगा हम बाद में लिख देंगे। ठीक, अब देखो एक वाक्य के तरीका से देखो, यहाँ टू आया और यहाँ भी टू है, तो इस टू को बदलना है और इस टू को देखना है, तो ए टू हो गया और ए टू हो गया। ठीक है, अब करेंगे क्या, देखो सी फिर इज, ठीक है, और टू की जगह क्या लिख देंगे, देखो टू की जगह लिख देंगे सो, फिर क्या लिखा है बी। क्लियर, यहाँ तक आपको दिक्कत कोई? भाई देखो हमने टू की जगह क्या लिख दिया सो, और इस टू की जगह क्या लिखेंगे कर्ता, वो हाँ सॉरी यहाँ दैट भी जोड़ना है, दैट से जोड़ देंगे, तो यहाँ लिखेंगे हम दैट, क्या लिखेंगे दैट। ठीक है, अब देखिए कर्ता, कर्ता कहाँ से लाएंगे, यही आगे है कर्ता, तो सी को लिख लो, सी को लिख लिया। अब क्या लिखना है कैन नॉट, कैन नॉट. ठीक है, शेष में क्या बचा पास, तो आप भी लिख लो पास। ठीक है, वाक्य बना she is so weak that she can not pass. ठीक है, अच्छा एक और देख लो। ठीक है, अगर समझ में नहीं आया इसके बाद हम एक्सरसाइज करेंगे, पूरी एक्सरसाइज करेंगे, पहले समझ लीजिएगा। ठीक है, इस टू को हटाना है और इस टू को हटाना है। ठीक है, तो देखिएगा इस टू की जगह क्या लिख देंगे सो, और इस टू की जगह क्या लिखेंगे दैट, कर्ता, कैन नॉट, और जो बचे सो लिख देंगे, यानी कि ही।
फिर इज, और टू की जगह सो, फिर ओल्ड, इस टू की जगह दैट। यहाँ तक कोई दिक्कत किसी को बेटा? अगर हो तो आप जरूर बताना। यहाँ तक किसी को दिक्कत? इस टू की जगह क्या लिखेंगे? दैट लिख दिया। सब्जेक्ट कहाँ है? ही। फिर क्या लिख देंगे? कैन, नियम देख लो, कैन नॉट, क्या बचा शेष में? रन। ठीक है, चलिएगा। ठीक है, अब दूसरा देख लो, दूसरा क्या है? थोड़ा मैं इसको खिसका दूं आगे। दूसरा क्या है रूल कि जब सेंटेंस में कर्ता निर्जीव हो, यानी कि कर्ता कोई निर्जीव हो, जान ना हो उसमें, जैसे किताब, चेयर, मोबाइल, पेन, जान ना होनी चाहिए। और जैसे मान लीजिए फॉर मी आ जाए, फॉर अस आ जाए, फॉर यू आ जाए, फॉर हिम आ जाए, फॉर हर आ जाए, फॉर देम आ जाए, तो इन्हें कर्ता बना देंगे। भाई कर्ता बना देंगे इन लोगों को। जैसे फॉर मी का कर्ता क्या होगा? क्या होगा? आई। फॉर अस का कर्ता क्या होगा? बी। फॉर यू का कर्ता क्या होगा? यू. हिम का क्या होगा? ही। हर का क्या होगा? सी। देम का क्या होगा? दे। तो इनको कर्ता बना दिया। और कहाँ लिखेंगे? दैट के बाद लिखेंगे, बिल्कुल सिंपल। देखिएगा, तो पहले हमें टू तो हटाना ही है, इस टू पर ध्यान दो, इस टू पर ध्यान दो। अब देखिएगा बुक क्या है? बुक में बेटा जान तो होती नहीं है, क्या होती है? नहीं होती है। तो हम लिखेंगे बुक। अब हमने लिखा इज, ठीक है, बुक इज। अब टू की जगह क्या लिख देंगे बेटा? सो। क्या लिख देंगे? सो। और हार्ड। ये आ गया आपका फोर मी, आ गया, ये आपका फोर मी आ गया। तो इसको हम बदलेंगे किसमें? आई में। लेकिन लिखेंगे कहाँ? दैट के बाद। वेरी गुड, that to की जगह हमने लिखा दैट। अब सब्जेक्ट यहाँ चाहिए, सब्जेक्ट हम आगे से ही लिख सकते हैं क्योंकि बुक थोड़ी अपने मन से पढ़ जाएगी, तो पढ़ने वाला कौन है? मी, यानी कि आई। अब फिर क्या लिख लेंगे? कैन नॉट, क्या लिख लेंगे? कैन नॉट, क्या बचा? रीड। कोई दिक्कत बेटा? देखो इसकी जगह क्या लिखा? सो, इस टू की जगह क्या लिखा? दैट. आई कहाँ से आया? मी को बदला आई, बस वही कैन नॉट। एक और देख लो, tree is too long for him to climb, ठीक है, तो इस टू की जगह क्या लिखेंगे? सो, इस टू की जगह लिखेंगे दैट। लेकिन सब्जेक्ट कहाँ है? सब्जेक्ट फॉर हिम का क्या हो जाएगा? क्या होगा आप बताइए ना, क्या होगा? वेरी गुड, ही, बहुत बढ़िया। तो ट्री इज, और टू की जगह सो, फिर लॉन्ग, फिर that, for him की जगह ही, फिर कैन नॉट, क्या बचा? क्लाइंब। कोई समस्या किसी को शायद नहीं होनी चाहिए। अब हम एक और रूल देख लेते हैं, इसके बाद Exercise करना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है बेटा। आज सीखना है रिमूव टू को, बिल्कुल ट्रांसफॉर्मेशन कंप्लीट करा के दूंगा आप लोगों को, ठीक है ना। तो देखिएगा तीसरा रूल क्या है कि जब वाक्य में, जब वाक्य में केवल एक टू हो, केवल एक हो, कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि एक आ जाता है, तो टू की जगह हम केवल लिख लेंगे ओवर। हाँ, वो लिखने को तो ऐसा है, एक्सट्रीमली कोई लिखता है, बियॉन्ड द प्रॉपर लिमिट लिखता है, ठीक है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो हम देखिएगा लिख बनाते हैं इसको, यू आर और इस टू की जगह over smart, you are over smart, ठीक है। टू का मतलब ही होता है बहुत अधिक, टू का मतलब होता है अधिक। देखिएगा टू क्या होता है, टू का मतलब भी भी होता है, यहाँ समझा दूं मैं थोड़ा, और टू का मतलब होता है अधिक, क्या होता है? अधिक। तो अगर बीच में लग जाए तो अधिक, अगर ये टू बीच में लग गया तो अधिक, और बाद में लग जाए तो भी, ठीक है ना। सी इज टू वाइज, तो टू को हटा देंगे, एक टू आया ना, केवल टू आया, तो इसकी जगह क्या लिख देंगे? सी इज, टू की जगह ओवर, फिर wise, she is over wise. कोई दिक्कत किसी को नहीं हो तो बताए, she is over wise, she is over wise, ठीक है। अब हमें करना है क्या? Exercise. तो ठीक है, कंप्लीट हो जाइएगा, कोई काम वाम तो है नहीं है, ठीक है। तो बिल्कुल देखिएगा, मैं बना रहा हूं, आप भी मेरे साथ कोशिश करें, बनेगा, बिल्कुल बनेगा। तो आपके सामने आ चुकी है Exercise. तो देखिएगा बेटा, बिल्कुल तैयार रहना है। पहला सेंटेंस आपके सामने, ठीक है। तो टू को हमें हटाना है और इस टू को हटाना है, बस। अब देखिएगा, द लायन, द लायन, इसकी जगह इज और टू की जगह so big, the lion is so be, so big, और टू की जगह that. सब्जेक्ट कौन है? लायन, तो लायन के लिए हम लायन भी लिख सकते हैं या ही। फिर can not तो क्या बचा? जंप प्रॉपरली, तो जंप और फिर प्रॉपरली लिख लेना, ठीक है। दूसरा देखो, teacher was too busy to attend the meeting. तो देखो बेटा, इस टू को बदलना है और इस टू को बदलना है, बाकी तो ज्यों का त्यों लिखना है। तो देखो टीचर, द टीचर, फिर वॉज, टू की जगह सो, बिजी, फिर इस, इसकी जगह दैट, फिर सब्जेक्ट कौन आया? टीचर, तो टीचर के लिए या तो टीचर लिख दो या क्या लिख दूं, ही, फिर कैन नॉट, फिर ज्यों का त्यों लिख दो, अटेंड द मीटिंग। समझ में आया ना? अब नेक्स्ट देखो, he speak too fast to be understood. तो देखो बेटा, टू बदलना है और टू बदलना है बस। तो देखो ही अब स्पीक्स, टू की जगह सो, फिर फास्ट, इस टू की जगह दैट। यहाँ तक कोई दिक्कत किसी को? तो हम सब्जेक्ट क्या लिखें? ही, ही आगे लिखा ही तो ही लिख दिया। फिर क्या लिखेंगे? कैन नॉट, फिर क्या लिखेंगे? बी अंडरस्टूड, बी अंडरस्टूड, ठीक है। नेक्स्ट देखें, he is too strong for me to be defeated. देखिएगा तो यहाँ पर कैसा आएगा, देखो ही, यहाँ पर फॉर मी भी आ गया, लेकिन सब्जेक्ट क्या है? जानदार है। क्या है? जानदार है सब्जेक्ट। तो फिर आपका ये फॉर मी नहीं बदलेगा, बदल नहीं देना बेटे कभी कभी। हाँ, यही तो चतुराई सीखना है। he is to की जगह सो स्ट्रांग, फॉर ज्यों का त्यों लिख देंगे फॉर मी, क्योंकि करता क्या है? ही, ही उसमें तो जान है ना, तो इस टू की जगह क्या लिखोगे? दैट। सब्जेक्ट कौन है? ही कैन नॉट बी फिर डिफीटेड। दिक्कत कोई? कोई दिक्कत नहीं होगी बेटा, ऐसे बनाते रहो। अब देखिएगा आगे, आगे क्या है? It is never too late to learn. ऐसे परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। अब नेवर आ गया ना, ट्रांसफॉर्मेशन करना है तो बस ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब होता है नॉट है तो हटा दो और नहीं है तो लगा दो। तो देखो बेटा इट और फिर क्या हो जाएगा? इज, और नेवर का हो जाएगा एवर। क्या हो जाएगा? एवर, एन हटा देंगे। समझ में आ रहा है? नेवर का हटा देते हैं, याद रखना। इट इज एवर और टू की जगह सो, फिर लेट, इस टू की जगह सब्जेक्ट वो दैट, और सब्जेक्ट कौन है? इट।
अब देखो इट लगा लिया तो कोई बात नहीं है, वरना एनी वन भी लगा सकते हैं। इट फिर can be learned, इसको हमने पैसे में बदल दिया। या फिर यहाँ पर अगर सब्जेक्ट बेजानदार है तो इसको मान लेते हैं any one, any one can learn, ऐसे भी बना सकते हैं। थोड़ा ध्यान दे लिया करो, थोड़ा थोड़ा सा। She is too proud to apologise, तो टू और टू। अब देखो इसको कैसे बनाना है बेटा, सी और एच की जगह एज और एच की जगह सो, प्राउड, फिर that, सब्जेक्ट कौन है, सी, फिर क्या लिखोगे, कैन नॉट, और फिर अपोलोलाइज, अपोलोजिज, सॉरी अपोलोजिज हो गया। अब नेक्स्ट देख लो, next the problem is too serious to be overlooked. देखो प्रॉब्लम तो इसमें जान तो है नहीं है, तो द प्रॉब्लम समझना, प्रॉब्लम इज और टू की जगह सो सीरियस, कोई दिक्कत यहाँ तक, कॉमा की जगह दैट, यहाँ तक कोई किसी को दिक्कत। अब देखिएगा प्रॉब्लम में जान तो होती नहीं है, होती है, तो इसमें सब्जेक्ट का लिखूं मैं भाई, ना फॉर मी आया, ना फॉर हिम आया, ना फॉर हर आया, तो इसमें बना लीजिए क्या, नो वन या एनी वन, जो आप चाहें, एनी वन कैन नॉट फिर बी ओवरलुक्ड, ओवरलुक्ड, कोई दिक्कत किसी को शायद नहीं होनी चाहिए। अब देखें he is too lazy to do the work, बेटा वही करना है आपको, टू को बदलना है और टू को बदलना है, बस हो गया। he is और टू की जगह क्या लिख दूं, सो, फिर लेजी, फिर दैट, सब्जेक्ट कौन होगा, ही, फिर क्या लिखना है, कैन नॉट, फिर क्या बचा, डू द वर्क, बस हो गया डू द वर्क. आप तो खामोखा परेशान होते रहते हो। नेक्स्ट देखो he is too slow to win the race, चलिए मेरे साथ बनाइए। कौन कहता है कि रिमूव टू हार्ड होते हैं, टू और टू, ठीक है, रिमूव करना है टू, तो देखिएगा ही फिर एज और टू की जगह क्या लिखेंगे बेटा, सो, फिर स्लो, बिल्कुल मक्खन की तरह हो जाएंगे। फिर टू की जगह दैट, फिर सब्जेक्ट कौन है, ही, फिर कैन नॉट, क्या बचा, विन द रेस, ऐसे बना लेंगे। थोड़ी मैं ऊपर खिसका दूं, लीजिए साहब। She is too proud to learn, इसको बनाना है, इसको टू हटाना है और टू हटाना है, तो कैसे बनाएंगे? सी एज और टू की जगह सो, फिर प्राउड, इस टू की जगह that, सब्जेक्ट कौन है? सी, फिर कैन नॉट, फिर लर्न। हो गया। नीचे देखो, the dress is too costly to be purchased. अब इसमें थोड़ी ध्यान देना है, ड्रेस में जान नहीं होती है, ये होती है, वेरी गुड, ड्रेस में जान नहीं होती है, तो हमें लिखना है द ड्रेस, पहले जहां तक बने वहां तक बना लो, एज और टू की जगह so costly, the dress is so costly और टू की जगह that. अब देखिएगा इसमें ना फोर मी आया ना फोर हर आया, इसमें भी कुछ नहीं आया, तो आप लिख सकते हो एनी वन, एनी वन, फिर can not be purchased, ठीक है। अब नेक्स्ट देख लीजिएगा, tea is too hot to take. अब देखो टू और टू, और सबसे बड़ी बात कि टी भी बेजानदार है, तो टी इज टू की जगह बहुत आता है परीक्षाओं में, सो हॉट और टू की जगह that. यहाँ तक बताइए किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब सब्जेक्ट कहाँ से लाऊं, तो एनी वन लिख लो ना, any one can not take, ठीक है। आगे the classroom is too noisy, हाँ अब इसमें केवल एक टू आया है। अब इसमें आपको कमेंट करके बताना है कि इसकी जगह हम क्या कर दें। The classroom is too noisy. चलिएगा अब आपको कमेंट, छोटा सा कमेंट करना है, तो मैं समझ लूँगा कि आपने पूरा वीडियो अंत तक देखा है और आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। चलिएगा अब हम यानी कि पैसिव वॉइस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। चलिएगा।